तो गाइस जीएसटी में जो Due Date से रिगार्डिंग इशू चल रहा है उसके रिगार्डिंग एक इंपॉर्टेंट अपडेट आई है। बट उससे पहले गाइस जीएसटी में ऑलरेडी एक तीन इंपॉर्टेंट अपडेट्स को नोटिफाई कर दिया गया है, वो वीडियो आई बटन पर लग जाएगी, आप जाके समझ सकते हो, आपके लिए काफी रेलेवेंट होगा। तो आज हम बात करने वाले हैं बेसिकली May 21 की GSTR-3B के लिए। तो मैं सीधा यहां से पढ़ता हूं, ये फिफ्थ June को अपडेट आई थी, फिर आपको मैं लेके चलूंगा कि Latest update क्या है और आपके कैसे डाउट सोल्व होंगे। हालांकि मैंने इसे ऑलरेडी डिटेल्ड में बताया हुआ है, तो वो वीडियो आई बटन पर लगेगी, बट आपको मैं आज समराइज कर देता हूं। May 21 की GSTR-3B की अगर मैं बात करता हूं, और अगर आप मंथली फाइलर्स हो GSTR-3B में, और आज जो मैं बात करने वाला हूं वाइड नोटिफिकेशन नंबर 18 और 19 के रिगार्डिंग बात कर रहा हूं जो फर्स्ट June को आई थी। अगर आपकी टर्नओवर ग्रेटर देन 5 करोड़ है या अप टू रुपीज 5 करोड़ है तो आपके लिए Due Date ट्वेंटियथ June ही है, वो चेंज नहीं हुई है। May 21 की GSTR-3B के लिए डेट ट्वेंटियथ June ही है। आज भी मेरे पास डाउट आ रहे थे, मैं उनको समझा रहा था कि डेट चेंज नहीं हुई है, Due Date ट्वेंटियथ June ही है। अगर आपको पोर्टल पर दिख रहा है ट्वेंटियथ जुलाई तो उसका मतलब आपकी Due Date को नहीं बढ़ाया गया है। ट्वेंटियथ जुलाई का मतलब आ रहा है कि आपकी LATE FEES वेव कर दी जाती है अगर आप ट्वेंटियथ June के बाद बट ट्वेंटियथ जुलाई तक फाइल करोगे, LATE FEES वेव कर दी जाती है, बट आपको इंटरेस्ट पड़ेगा। तो कहने की बात है, अगर आपकी टर्नओवर ग्रेटर देन 5 करोड़ है, Due Date आपकी ट्वेंटियथ June रहेगी, बट आप फिफ्थ जुलाई तक फाइल करोगे तो कोई लेट फी नहीं पड़ेगी, बट इंटरेस्ट तो पड़ेगा ना। पहले 15 दिन के लिए Due Date से काउंट करना पड़ेगा तो 9% रेट ऑफ इंटरेस्ट है, उसके बाद 15 दिन 18% रेट ऑफ इंटरेस्ट है, और 30 दिन के बाद 31 डे ऑनवर्ड 18% है। बट अगर आपकी टर्नओवर अप टू रुपीज 5 करोड़ है, आप मंथली फाइलर हो, तो पहले 15 दिन के लिए नील रेट ऑफ इंटरेस्ट है, उसके बाद 15 दिन के लिए 9% है, और 30 दिन के बाद मतलब थर्टी फर्स्ट डे ऑनवर्ड्स 18% है। और लेट फी वेव कब तक रहेगी? ट्वेंटी जुलाई तक। आपके सामने एक अपडेट आ रही है, लाइक पोर्टल पर आपको दिख रहा है ट्वेंटी जुलाई Due Date, जो कि गलत है। ये twenty July date Due Date नहीं है, this is only the extended date for waiver of late fees. Date वही है जो आपको मैंने दिखा दिया, और यहां पर इन्होंने क्लैरिफाई भी कर दिया है, the extended due date shown for form GSTR-3B is meant for waiver of late fee only. ये Due Date को नहीं बढ़ाने की बात हो रही है, ये सिर्फ लेट फी के वेवर की बात हो रही है। ओनली टिल सच डेट, मतलब इस डेट तक आपकी लेट फी नहीं लगेगी। और अगर आपकी टर्नओवर 5 करोड़ तक है, समझे ना, अगर आपकी 5 करोड़ से ज्यादा होगी तब तो आपके लिए दूसरी डेट एप्लीकेबल होगी, जैसे मैंने आपको दिखा दिया। और ये जो डेट एप्लीकेबल हो रही है ये है 5 करोड़ तक के लिए, तो मतलब इस डेट तक आपको लेट फी नहीं पड़ेगी, बट इंटरेस्ट तो पड़ेगा ना, आपको दिखा दिया। और applicable interest should be reported in accordance with the provision of the GST act. 18% जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है जो मैंने आपको दिखा दिया, वैसे आपको फॉलो करना पड़ेगा। तो वीडियो को लाइक करना, आगे शेयर करना। Till then thank you very much, have a nice day, bye.